प्यारे बच्चों, LGR स्टेडी में आप सभी का स्वागत हैं, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि गनीत में अभी हम लोग प्रसना वाली 13.1 पटाई कर रहे हैं, और आज 13.1 में हम लोग उच्वा नमबर कोशन से आगे बरेंगे, इतने में प्यारे बच्चे अगर अभी तक पेड कोर्स जोइन नहीं किये हैं, तो जरूर जोइन कर लिजिएगा, क्योंकि अभी आपको 50% का आउप मिल रहा है, शुरू करते हैं, चीजों को सीखने समझने का कोसिस करते हैं, और इस नमबर पर कॉल करके आप लोग पेड कोर्स से रिलेटेट सारा जानकारी जो है ले कर दिजिएगा, क्योंकि इसमें आपको सभी विषय का वीविया उजेक्टिव कोर्शन का पीडिया, वीविया सब्जेक्टिव कोर्शन का पीडिया, क्लास नोटर, ऑनलाइन टेस्ट बिलकुल फ्री में मिलेगा, इस वाले एप पर और इस वाले अपने चल रहात पेड को दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप लोग प्लेय स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, हमारे सामने प्यारबच्चो आ चुका है महात्पूर्ण कोईस्चन, छो नमबर कोईस्चन, ये आपको दवा का एक कैपसूल दिखरा होगा, इसी कैप कैपसूल का प्रिष्टिय छत्रफल ग्यात करना है, जिसके बारे में डिटेल जानकारी यहाँ पर लेना, शुरू कीजे मेरे से, इसमें क्या बोला गया पहले चीज, कि दवा का एक कैपसूल एक बेलन के आकार का है, बिल्कुल बेलन है, जिसके दोनों सीरो पर एक एक आर तो बोला बना, ठीक है, जिसका यहाँ कैंदर और यहाँ कैंदर आप मान सकते हैं, और यह पूरा बीच वाला भाग जो है, वो बना बेलन, बीच वाला भाग क्या बना, बेलन, आप आगरती में देख सकते हैं, पूरे कैपसूल की लंबाई 14 मिलिमीटर है, वो यहाँ पर देखा हुआ है, और उसका ब्यास पांच मिलिमीटर है, इसका ब्यास जो है, वो पांच मिलिमीटर है, पूरा ब्यास जो है, यहाँ से यहाँ तक होता, आप जानते हैं, इसका प्रिष्टिश हजरफल ग्याद कीजिए, देखिए, इसका प्रिष्टिश हजरफल ग्याद कर अगर यहां से हम इसको कट कर देते हैं तो यह एक आर्थ गोला बन रहा है और इदर से नीचे वह एक आर्थ गोला बन रहा है करना क्या है समझें यह जो बिंदू है प्यारवच्चो ये इस अर्धगोला का केंदर होगा ये भी बिन्दू नीचे वाले अर्धगोला का केंदर होगा सबसे पाहली बात है कि ये एक कैप्सूल जो है इसमें उपर अर्धगोला नीचे अर्धगोला और बीच में बच गया आपका बेलन तो बेलन का आपको उचाई पता होना चाहिए और बेलन का त्रिज्या भी पता होना चाहिए और फिर जो आपका आर्द गोला है उसका भी त्रिज्या पता होना चाहिए अगर हम बात करेंगे प्यारे बच्चों यहां से ले करके यहां नीचे यहां तक इस आर्द गोला तक तो यह है बेलन का उचाई और बेलन का उचाई कितना होगा इस पर गंभीर चर्चा करना परेगा इस कैपसुल का पूरा उचाई उपर से नीचे तक 14 मिले मीटर है से पूछू कि इस का ब्यास अगर 5 mm है तो तर्जा कितना होगा तो 5 बट्टा 2 होगा और यह कैंद्र है तो यह जो मैं लाल लाइन खीच रहा हूं यह तर्जा होगी और यह तर्जा कितना होगा mm में होगा अब इलनका उचाई आप आराम से निकाल सकते हैं क्योंकि नीचे गोला 5 2 x 2 mm उचा ये ओपर भी 5 बर्ता 2 mm उचा है तो 5 x 2, 5 x 2, 5 x 2 कितना हो गया सर्वर ये 5 हो गया क्योंकि आरहाई नीचे और रहाई नीचे तो 5 x 2 तो अब पलस पांच बट्टा दो होता है पांच तो ये जो आपका बेलन का उचाई बचेगा बेलन का जो उचाई बचेगा वो कितना बचेगा सर बेलन का उचाई बच जाएगा चोदो में से पांच गटाएंगे तो 9 किना मिलेगा 9 mm तो बेलन का उचाई मिला 9 mm और ये तरज्या भी मिल चुका है पांच बट्टे 2 mm तो हम इसी चीजों को पहले यहाँ पर क्या करेंगे लिखेंगे जब हम हल करने के लिए जाएंगे तो सॉरी लिखिएगा यहाँ कि क्या लिक्केंगे यहां सबसे पहले बात करेंगे तो बेलन का ही बात कर लेते हैं यहां बेलन कि कित तरेज्या बताए कितना है sociology जो है प्यारवच्चों हम जिसको आर बोल देते हैं वह यहां पर हो जायएगी पांच बट्टे दो क्योंकि ब्यास है पांच तो यह पांच बट्टे दो मिलि मीटर काल आएगी मेलान की तिर्जय क्रिका न काल आजएगी पांच बट्टे दो तो आर्द गोला का तरज्या भी पांच बट्टे दो ही होंगे तो लिखेंगे आर्द गोला की तरज्या चुमा कीजिएगा गला कुछ साथ नहीं दे रहा है तो माइनेज कीजिएगा लिखेंगे साथ ही आर्द गोला की तरज्या अर्द गोला की तरज्या भी उतना ही होगी पांच बट्टे दो मीले मीटर ही होगी क्योंकि जितना बेलन का होगा उतना ही होगा इसका भी क्योंकि उसी पे बेलन पे ही तो अर्दोलर रखा हुआ है अब दोनों का त्रिजा मिल गया अब साथ ही लगे हाथ हम बेलन का उचाई भी लिख लेते हैं तो लिखेंगे तथा बेलन बेलन की उचाई बेलन की यहाँ पर हम निकालने बाले हैं उचाई तो बेलन की उचाई कितनी होगी फीगर का पूरा उचाई है 14 उसमें से घटा दीजिएगा आप 5 क्योंकि अरहाई नीचे अरहाई उपर तो 14 में से आपको घटाना है 5 तो दमेशी कतना घटाना है 5 घटाना है तो आपको मिलेगा 9 मीली मीटर तो आपको लंबाई चौराई में सब कुछ मिल चुका है अब आप capsule का प्रिष्टी चेतरफल निका लिए, इसका प्रिष्टी चेतरफल किसका तो capsule का, तो अगले पेज में लिखेंगे, लिखेंगे इसी लिए capsule, capsule का प्रिष्टी चेतरफल, हमें क्या करना है, निकालना है, capsule का प्रिष्टी चेतरफल निकालने के लिए क्या करना होगा, तो आपको देखिए, अर्ध गोला दिख रहा है, एगो अर्ध गोला उपर है, एगो अर्ध गोला नीचे है, तो हम किसी एक अर्ध गोला का प्रिष्टी चेतरफल, उसमें भी ब दो गुने आर्ध गोला आर्ध गोला का वक्र प्रिष्टिय छेत्रफल आर्ध गोला का वक्र प्रिष्टिय छेत्रफल आर्ध गोला का वक्र प्रिष्टिय छेत्रफल हमने दिकाल दिया दो कर दिया गुना क्योंकि दो का निकल जाए और इसमें जोर देना है बेलन का वक्र प्रिष्टिय शत्रफल बेलन का वक्र प्रिष्टिय शत्रफल आपको इसमें क्या करना है जोड़ देना है तो चलिए ये दो तो रहेगा ही आर रद गोला का प्रिष्टिय सद्रखल प्यारबच हो 2 लोनों जगह सद्रखल पर दिख रहा है तो आप आप 2 यहाँ पर अगर 2 pi r common लेंगे तो यह 2 तो बचेगा ही और एगो r भी बचेगा पलस है तो पलस 2 pi r common हो जाएगा तो h बच जाएगा क्या बचेगा h अब हम बढ़ेंगे जरा इससे आगे और इसमें मान बैठाएंगे सबी चीजों का detail solve करेंगे हम अब 2 तो प्यारे बच्चो 2 है pi का मान हम 22 बच्टा साथ ही लिखेंगे क्योंकि question में कुछ भी लेने को नहीं बोला है r मतलब 3 तरिज्या का मान अभी जस्ट हम लोग निकाले थे 5 बच्टे 2 कोष्ट के अंदर 2 गुने r करेंगे तो 2 गुने r r का मान फिर से 5 बच्टे क्या रखेंगे 2 रखेंगे पलस में h का मान लिखेंगे h यानि की बेलन की उचाई जो की 9 है तो बेलन का उचाई यहाँ पर हमें लिख लेना होगा 9 कितना लिखना होगा 9 अब जहां अगर कोई कटने वाली चीज है तो उसको पहले आप काटिए फिर आगे बढ़िए तो मुझे प्यारे बच्चों यहाँ पर दिख रहा है बिल्कुल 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 चलो दिखे देखो यहाँ पर आप दो से यह दो कट जाएगा ठीक है सर जी इस दो से यह दो कट जाएगा यह भी ठीक है लेकिन अब सर कहीं कटने वाला नहीं है तो आप टेंसन ना ले मैं आपको दिखाता हूँ आगे-ागे क्या होने वाला है लेकि उपर 22 और गुने 5 बच रहा है तो 22 को 5 से गुना कीजिएगा तो 25 होता है आपका 200 तो 25 बच्चा हुआ है जिसको हम 14 बोल सकते हैं नौ पलस पांच कितना होगा 22 पंचे तो भाई 110 ही होता यह गुना टुक्चा हुआ कि 110 होगा बाइस पंचे 110 होगा सॉरी अब आप यहां तक जब आई चुके हैं तो काटने कोटने की काम भी कर लीजिए यह क्या आ गया भाई मेरे हुआइट पे हुआइट देखो क्या हो च्टोदों को भाग देंगे दो मिलेगा एक 110 को अब दू से कुना कीतिं एक 210 को प्यारे बच्चो अगर दू से कुना करेंगे तो 220 राबेट है यहां पर आपका फाइनल क्टा अंसर है प्यारा बच्चो 51 को इसके लिए आंसर हो जाएगा आप किसी भी बुक से किसी भी टीजर के गौपी से मिला लीजिए इस तरह और ये वेधी आपको नहीं देखने को मिलेगा नेक्स्ट प्यारे बच्चों बात करेंगे हम साथ नंबर कोश्चन का यहां पर बोला जा रहा है कि कोई तंबू है कोई तंबू एक बेलन के अकार का है तंबू जानते हैं ना क्टेंट को घाली जे तंबू क्या टेंट तो यह तंबू बेलन के अकार का है जिस पर एक संकू अध्यार नेकी यह उपर संकू रखा हुआ है यदि बेलनाकार भाग की उचाई और ब्यास उचाई है दो दो समला एक मीटर ब्या से चार मीटर तथा संकू की तिरिय कोंचाई दो दो समला आज आठ है तो इस तंबू को बनाने में पर्युक्त कैनवास का छेतरफल ग्याद कीजिए पहले तो आपको कैनवास का छेतरफल लिकालना है और फिर आपको साथ ही 500 रुप्ये प्रती मी की दर से इसमें पर्युक्त कैनवास की लागत भी ग्याद करनी है ध्यान दीजिये कि तंबू के आधार को कैनवास से नहीं धखना है यानि कि वक्र प्रिष्टिय छेतरफल ले करके ही हमें चलना है फीगर का बात करें तो कुछ ऐसा फीगर होगा जिसके नीचे आपको दि बेलन क्या दिख रहा है बेलन और बेलन के ऊपर यह प्यारे बच्चों बना हुआ है संकु और जो जो चीज दिया हुआ है वो सब कुछ आपको इस फीगर में हम लिख करके बताते हैं कुश्चन में ध्यान से देखिएगा तो आपको बोला गया है कि बेलना कार भाग की उ एक मिनट रहा है यदि बेलना का भाग हैं मेलकुल ठीक है की ओधेश के एक सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब का है चलिए है हां संकु कि त्रेंशाइब इस दे गई है तो उसमें हमें कुछ करने की जरुद़त जो है नहीं है देखिए सिधी सिधी बात है आपको बेलनाकार भाग की उंचाई दे दी गई है 2.1 मीटर तो बेलनाकार भाग की उंचाई यह होगी यह आपको 2.1 मीटर जो है दे दी गई है तो यह हो जाएगा आपका 2.1 मीटर 2.1 मीटर बेलन की उंचाई दूसरा आपको बोला गया कि ब्यास बेलन का ब्यास चार मीटर दिया गया है बेलन का ब्यास कितना है भाई साब चार मीटर अगर बेलन का ब्यास चार मीटर है तो तरज्या हो जाएगी प्यारे बच्चो दो मीटर कितना मीटर दो मीटर और अगर बेलन की तिरिया 2 मीटर है तो संकू की तिरिया भी 2 मीटर ही होगी और आगे संकू की तिरिया कुछाई 2.8 मीटर संकू की तिरिया कुछाई यानि की एल का मान आपको 2.8 मीटर इसमें दे रखा है अब आपको इसके आगे के बारे में बताने के लिए बोला गया है संकू में हमें उचाई की जरूरत नहीं परेगी क्योंकि तिरिया और तिरियक उचाई मिल चुका है और संकू का वक्र प्रिष्टे शत्रफल होता है आपको पता होना चाहिए कि पाई आर एल तो पाई आर एल से हमारा काम चल जाएगा तो इतना लंबाई चौराई आपको सबसे यहाँ क्या पता चला भाई यहां तो सबसे पहले पता चला कि बेलन का उचाई क्या चीज है कि आपक की उचाई की जो बेलन का तरजया भी दिया है एबं बेलन की तरजया अब बताओ भाई साम बेलन की तरजया क्या होगी बताइए बेलन की तरजया क्या होगी तो सर बेलन का जो ब्यास है न वो question में 4 मीटर दिया था बेलन का ब्यास करना दिया था 4 मीटर तो बेलन का ब्यास 4 मीटर है इसलिए तिर्जा हो जाएगी चार बट्टे दो मीटर चार बट्टे दो का सीधा-सीधा मतलब है दो मीटर तो बिलन की तिर्जा बिलन की तिर्जा जितना होगी उतना ही संकू की तिर्जा भी होगी तो लिखेंगे साथ ही साथ ही संकू की तिर्जा किस की तरज़्या? तो संकु की तरज़्या, संकु की तरज़्या, आप बताइए कि संकु की तरज़्या कितनी होगी, तो सर सीधी सीधी बात है, संकु की तरज़्या भी 2 मीटर ही होगी, क्योंकि संकु बेलन के उपर ही रखा हुआ है, एबम आपको संकु का L दिया हुआ है लिखेंगे एबम संको कि तिरिय को चाई यानि की एलबी कोश्चन में दिया हुआ है दो दो समला आठ मीटर दो दो समला आठ मीटर अब आपको सबसे पहला काम करना है इसका वखर प्रिष्टिय छत्रफल निकालना है कैनवास क्या पता है कैनवास मान ले जिए की कोई पदार्थ है जिसका या तंबू बना हुआ है जेनरली टेंट में क्या करते हैं तो त्रिपाल या प्लास्टिक का यूज करके हम टेंट बनाते हैं कैनवास कोई बदार्थ है जिसके पडियोग से इस टेंट को बनाया गया है तो इसमें कितना कैनवास खर्च हुआ तो पेलन के वक्र प्रिष्ट में कैन्वास खर्च हुआ है तो हम चलते हैं अगले पेज पर और सबसे पहले कैन्वास का जो छेत्रफल है वह निकालने का कोशिस करेंगे तो लिखेंगे यहां पर इसलिए हम किताब का बासा ही लिखेंगे जो लिखा है अब तो इस तंबु को ब लिखेंगे इसी लिए कैन्वास का चेत्रफल बराबर क्या लिखेंगे कैन्वास का चेत्रफल लिखेंगे बारे हैं तो कैन्वास का चेत्रफल बराबर क्या होगा बाई सब तो बेलन का वक्र प्रिष्टिय चेत्रफल और पलस संकू का वक्र प्रिष्टिय चेत्रफल तो लिखेंगे बेलन का वक्र प्रिष्टिये शत्रफल और इसमें पलस करना है संकु का वक्र प्रिष्टिये शत्रफल किसका तो हम इसमें संकु का वक्र प्रिष्टिये शत्रफल जोड़ेंगे बेलन का वक्र प्रिष्टिये शत्रफल और संकु का वक्र प्रिष्टिये शत्रफल हो गया अब आप प्यारे बच्चों जानते हैं कि बेलन का वक्र प्रिष्टिये शत्रफल निकालने का सुत्र होता है तो बेलन का वक्र प्रि जगों पे है तो यहाँ पर 2R केवल H बच जाएगा तू बचेगा एच बचेगा पलस में पाय आपने कॉमन ले लिया तो यहाँ पर L बचेगा कॉमन लेने से हमारा सॉलूशन हलका आसान हो जाता है पाय का मान आपका 22 बच्टा यहां पर साथ होगा गुने में आर हमें देना है और आप ध्यान से देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि दो था तिरिजय दो था बिल्कुल ठीक है तो हम यहाँ पर दो ले लेंगे कोस्ट के अंदर दो गुने एच लिखना ह है एच का मान आप देखेंगे 2.1 cm है बिल्कुल 2.1 cm जो है न उसका उचाई दिया हुआ है तो यहाँ पर 2.1 हम लिखेंगे पलस में एल एल का मान था 2.8 तो हम 2.8 ले लेंगे solution करेंगे अब हम आगे 22 को 2 से गुना करिएगा भाई साहब तो मिलेगा आपको 44 कितना मिलेग ठीक है तो अबर में मिल गया 44 बटे में होगा साथ कोष्ट के अंदर देखिए क्या हो रहा है 2.1 को 2 से गुना कीजिएगा तो यह हो जाएगा 4.2 और इसमें 2.8 जोरिएगा तो 4.2 में 2.8 जोरिएगा तो 8 तो 10 का 0 हांसिल होगा आपका एक 4 बूच और एक 7 यानि की 7.0 का मतलब 7 ही होता है तो सीधा सीधा पता चला कि 44 बटे साथ कोष्ट अटाएंगे कुना जो दो देसमला 4.2 और 2.8 मिलके हो गया 7 इस साथ से आप यहाँ पर 7 को काट सकते हैं फाइनल जो आंसर आपको मिला वो मिला 44 44 मीटर में था सब कुछ तो इसलिए 44 मीटर स्क्वाइर ए आपको मिला बेलन का जो कितना कैनवास खर्च हुआ है यह पता चला अब आपको कितना रूप्या खर्च हुआ यह भी आपको इसमें बताना है तो चुकी कुश्चन में बोला है कि 500 रुपे प्रत्ती मीटर स्क्वाइर का दर है तो पूरे कैनवास की लागत निकालना है ठ चलिए बरते हैं लिखेंगे चुकी एक मीटर स्क्वाइर कैनवास कैनवास की लागत कितनी है तो यह मीटर स्क्वाइर कैनवास की लागत है पैरे बच्शों 500 रूपया अब 500 र्पया यह की Somewhere की लागत है अब एक का लागत अगर पता हो तो आप कितना काभी निकाल सकते हैं तेसे लिए हमें 44 मीटर स्क्वार कैनवास की लागत पता करनी है तो एक की लागत है 500 44 का निकालना है 44 मीटर का तो 44 इसको गुना कर देंगे 44 के 500 को प्यार बच्चों गुना कीजिएगा तो चार पंचे हो जाएगा बीस और चार पंचे फिर से बीस तो आपको 22 हजार मिलेगा 22 हजार 22 हजार रूपया आपको खर्च लगेगा उस तंबू यानिकी टेंट को बनाने में तो दो आंसर हुआ एक तो 22 हजार और एक तो आपका 44 मीटर स्क्वार नेक्स्ट हम आगे बरेंग और 8 नमबर और 9 नमबर दो कुश्चन बचे हैं तो दोनों कुश्चन अभी हम लोग क्या करेंगे निप्ताएंगे बहुत ही टीटेल में तो समझने सीखने का पूरा प्रयास कीजिएगा हमारा जो कुश्चन है वो क्या बोल रहा है बोल रहा है कि उच्चाई 2.4 cm और ब् एक संकवाकार खोल काट लिया जाता है एक भाई साब बेलन है और उस बेलन के अंदर से एक संकू काट लिया गया कई बार आपने देखा होगा कि लकडी को अंदर से खोद करके कई सारे चीजे बनाई जाती है लकडी के इस तरह के सिल बेलन के जैसे सिल को खोद करके बनाय दिया जाता है अंदर से खोद करके ओखली बना दिया जाता है इसमें चावल बगएरा कूटने का काम होता है गाओ घर में अभी यह चलता ही है लेकिन यहाँ पर अंदर से खोद करके संकू काटा गया है ऐसा कुछ फीगर बनेगा जो आपके सामने प्रस्तूत है यह बेलन औ उपर से देखिएगा तो बेलन दिखेगा और अंदर से संकु जैसा गड़ा दिखेगा किसके जैसा गड़ा दिखेगा तो अंदर से संकु के जैसा गड़ा दिखेगा आपको अब संकु जैसा गड़ा काटा गया अंदर से तो आपको बोला गया है क्या चीज़ कि उचाई है दुन सम्मलाचार सींएम वाले एक ठोस बेलन में से इसी उचाई और इसी ब्यास वाला एक संखवाकार खोल काटा गया है यानि कि जितना ब्यास है बेलन का उतना ही ब्यास है संकु का जितना उचाई है बेलन का उतना ही उचाई है संकू का ऐसा कुछ गड़ा बनाया गया है तो सेस बच्चे ठोस का निकत्तम वर्ग सेंन्तिमीटर तक प्रिष्टी शतरफल ग्याद कीजिए तो सेस बचा ठोस क्या है इसका छत्रफल अंदर से आपको संकू का वक्र प्रिष्टिय छत्रफल निकालना होगा चारो साइड से बेलन का वक्र प्रिष्टिय छत्रफल निकालना होगा और उपर में देख सकते हैं ये वाला ब्रित जो है इसका छत्रफल भी निकालके जोरना होगा क्योंकि इधर से वो पूरा ठोस बचा ही है उपर से बृत क्या है बचा ही है तो चलिए पहले तो हम लंबाई चौराई के बारे में पूरा डिटेल चर्चा करेंगे फिर हम आगे भरेंगे हल करने के लिए जब प्यारे का ही चर्चा करेंगे लिखेंगे यहां यहां क्या है तो यहां पर है आपका बेलन बेलन की उचाई बेलन की क्या है प्यार बच्चों तो बेलन की आपको उचाई दी गई है बेलन की उचाई आपको दिया गया है प्यार बच्चों 2.4 चार सीयम है तो बताइए कि संकू काउचाई कितना हो जाएगा जिसके बारे में आगे हम लिखेंगे तो बेलन के उचाई इतना है एबम यहां पर बेलन की त्रिज्या कितनी होगी तो सर्फ बेलन की त्रिज्या जो है आप देख सकते हैं कि ब्यास दिया हुआ है एक दिसम्बला चार सीयम तो त्रिज्या इसको दो से भाग करेंगे तो मिल जाएगा यानि कि 0.7 साथ सीयम इसात बट्टे चौदवट्टे बीस सात बट्टे दस्वीर लिख सकते हैं एक काम करो आप प्यार बच्चों रहाने देजे कोई दिक्कत नहीं है एक काम करो क्योंकि हम चाहते हैं कि सोलूसन आपका छोटा बने एंड शोलूसन छोटा बने वह ठीक है सिधर सम्जों चौदव को दो से बाग देंगे साथ होगा जोकी 0.17 सीयम हो जाएगा तो आपको यहां पर संग बेलन का तरज्या भी मिल गया अब कुश्चन में चुकी बोला है कि बेलन का और संकू का तरज्या आरोचाई समान है तो इसी लिए जो आपका संकू है संकू की जो उचाई है वो भी प्यारे बच्चों 2.4 मीटर ही होगी संकू की किस चीज की तो संकू की जो तरज्या है वो भी प्यारे बच्चों 0.17 सीयम ही होगी क्योंकि कुश्चन में बोला कि दोनों बराबर है अब आपको इस ठोस का कुल प्रिष्टी शत्रफल लिकालना है तो हम इसमें संकू का वक्र प्रिष्टी शत्रफल बेलन का वक्र प्रिष्टी शत्रफल और उपर से जो ये वाला ब्रित बचा हुआ है इसका शत्रफल इसमें जोडेंगे तो चलिए हल करते हैं अगले पेज में लिखेंगे इसी लिए एक मिनट देखिए क्योंकि यहाँ पर हमें कुछ लग रहा है यह लग रहा यह है कि संकू का वक्र प्रिष्टे शद्रफा निकालने के लिए पाई आर एल भाई साब संकू का उंचाई दिया है तुरिजा दिया है एल तो दिया नहीं तो आपको एल निकालना होगा तो फ़ले एल निकाल लेते हैं लिखेंगे इसी लिए ल बराबर ल बराबर प्यारे बच्चो जो सुत्र होता है वो होता है h square plus r square h square plus r square अब आप इसका मान कितना है तो हमान 2.4 का स्कॉयर होगा पलस आर का मान है जिए 2.7 इसका स्कॉयर होगा अब आप इसका मान लिखने का प्रयास करें तो सिधा सिधा आप बता सकते हैं कि सर 24 का स्क्वाइर होता है 24 का स्क्वाइर 576 होता है चुकि 2.4 गुने 2.4 करेंगे तो 576 में 2 अंक पहले दसम्ला लगा लेना होगा जो कि हम यहाँ पर 2 अंक पहले क्या लगा लिए हैं दसम्ला लगा लिए हैं फिर पलस है तो पलस 7 का स्क्वाइर 49 होगा 49 में भी 2 अंक पहले दसम्ला लगाना है तो 0.49 आप ऐसे लिख सकते हैं फिर हम इसी को आगे अगर बढ़ाके यहां से लिख देने की कोशिस करूं तो जोडिएगा तो कितना होगा यह 506 में 49 जोडिएगा तो 9, 6, 15, 4, 17, 12 और 5, 16 यानि की 635 हो जाएगा दसम्ला दो अंक पहले होगा यानि की 625 होगा यानि की 625 मिला और 625 के बारे में जानते हैं की 25 गुने 25 होता है तो 25 गुने 25 नहीं 2.5 बहार आएगा 25 गुने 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 25 फोस का प्रिष्ट्य श्यत्रफल निकानले में आप क्या करेंगे जो यह आपको बेलन दिख रहाँ ना बेलन बेलन का वक्र प्रिष्ट्य चत्रफल देंगे तो वेलेंका वक्र प्रिष्टिय चत्रफल शोड़ देते हैं फिर इसमें जोरेंगे उपर में बृत्त है न भाई उपर में जो बृत्ताकार ये सिर्ष बचा हुआ है इस ब्रित का च्चतर फल भी जोड़ना होगा जिसका सुत्र होगा पाई Our स्कॉयर क्या होगा तो पाई Pi आर स्कॉयर होगा अब आब बढ़ जाएं आगे आगे बरेंगे क्या होगा चीजों को समझने की कोर्षिज कर एगा पाई आर सब जगा प पे है यहां भी πाई आर यहां भी πाई आर तो आप पाई आर ले सकते हैं common चलिए पाई आर हम लोग common लेते हैं अगर आप पाई आर common ले लेते हैं तो यहां बचेगा 2H यहां बचेगा L और यहां पर आपको मिल जाएगा R अब मान रखिए पाई का मान कुछ question में नहीं बोला है तो 22 बटा 7 ही लेंगे R का मान अगर आप ध्यान से देखिएगा तो question में मिलेगा 0.7 0.7 चलो भाई 0.7 लिख लेते हैं कोष्ट को बंद करेंगे 2 गुने H लेखेंगे H का मान अभी जो 2.4 देखे थे जोकि 2.4 बिल्कुल ठीक है और L का मान 2.5 है तो H का मान 2.2 हम यहाँ पर 4 लख लेते हैं पलस में हम लिखेंगे L का मान जो L का मान 0.7 है यहाँ पर आपको बिल्कुल भाई एक मिनट tenha एक मिनट कि L का मन 2.5 है अभी ज़स्त निकाले है 2.5 तो यहाँ पर आपको जो की आर अभी जस्ट 0.7 आप यहां बे लिखे हैं तो आर का मान 0.7 यहां पर लिख देना होगा अब बढ़िए आगे आगे बढ़िएगा तो प्यारे बच्चों क्या मिलेगा देखिए इस साथ से 0.7 को भाग देजेगा तो 0.1 मिलेगा क्या मिलेगा 0.1 अब बढ़िए आगे और देखिए कि होगा क्या 22 को 0.1 से गुना कीजेगा यह 2.2 हो जाएगा क्योंकि एक से गुना करने पर तो कोई फर्क परेगा नहीं चार दसमला आठ होगा पलस यह 2.5 और 0.7 को जोड लीजिए अभी है तो यहां फिर रहने देजिए 2.5 0.7 कि सभी कोई कठे यहां पर जोड़ेंगे दो दसमला दो रिखिए कोष्ट अटाइएगा तो गुना और दो 5.7 और 8 15 कितना हुआ भाई साथ एक मिनट साथ पांच बारा और 8 20 होगा भाई पंदरा कहां से आ गया साथ पांच बारा और 8 20 का होगे आपका 0 दसमला ले लेंगे आप 0 और 2 2 और 4 6 और हासिल वाला जो दो है वो मिला के बन जाएगा आपका आठ यानि कि सीधा सीधा बोला जाए तो ये आठ ही है दसंबला 0 का कोई मतलब आगे नहीं होता है अब आप बोलिएगा कि 8 दूना 16 का छो बिल्कुल ठीक हासिल एक 8 दूना 16 और 17 तो 17.6 cm2 आपका एक कुलेट आंसर है लेकिन आपको लगवग मान बताने के लिए बोला है तो 17.6 को आप लगवग में 18 बोल सकते हैं बोलेंगे कैसे सर तो देखिए दसंबला के बाद का जो ये अंक है अगर 5 से जैदा हो तो आप इसमें एक जोड़ दीजिए 5 से कम हो तो कुछ मत जोड़िए तो 5 से चुकी जैदा है तो हम 18 बोल सकते हैं क्या बोलेंगे 18 बोलें आंसर हो जाएगा यहाँ आप याद रखे एंड बरते हैं आज के लास्ट एंड फाइनल कोश्चन की ओर चोकी यहां पर आपके सामने हैं बोला जा रहा है कि लकड़ी के एक ठोस बेलन्स के परतेक सीरे पर एक आर्द गोला खोद कर निकालते हुए एक बस्तू बनाई गया है हम आपको दर्साही देते हैं आकिरती यह है आपका फाइनल फिकर बेलन में से दोनों किनारे पर दोनों छोर पर आर्द गोला खोदा गया है यदि बेलन की उचाई दस सीम और आधार के तिर्जिया तिन समला पांस सीम तो इस बस्तू का संपूर्ण प्रिष्टे श ग्यात करने के लिए कुछ भी नहीं करना है आपको आपको क्या करना है बेलन का वक्र प्रिष्टे शत्रफन निकालना है और दोनों आर्द गोला का वक्र प्रिष्टे शत्रफन निकालके जोर देना है जब हम हल करने के लिए चलेंगे तो यहाँ पर जो दी गई है पहले उसके बारे में बात करेंगे तो यहां पर हम देख पा रहे हैं कि बेलन का उचाई सबसे पहले दिया गया है लिखेंगे यहां बेलन की उचाई, बेलन की क्या दिगई है? उचाई दी गई है दस सीयम कितना सीयम? 10 cm एबं आपको बेलन का त्रिज्या भी दिया गया है बेलन की जो त्रिज्या है वो भी दी गई है 3.5 हलका 3 अच्छा मोग कानवाला लिख लेते हैं भाई बेलन की त्रिज्या भी आपको दी गई है 3.5 cm अब लिखेंगे साथ ही साथ ही आप क्या लिख सकते हैं चुक्की भाई साथ बेलन की त्रिज्या 3.5 है इसलिए जो आपका आर्ध गोला है कौन चीज आर्ध गोला आर्ध गोला की त्रिज्या भी प्यारे बच्चों 3.5 cm ही होगी क्योंकि दोनों बात सेम हैं तो हम सब कुछ निकाल चुके हैं आप डारेक्ट इसका क्या करेंगे सॉलूसन करेंगे तो बस्तु का संपूर्ण प्रिष्टिय छत्रफल आपको निका निकालना है तो चलिए लिखेंगे इस बस्तु का संपूर्ण प्रिष्टिय छत्रफल कैसे निकालेंगे हम देखिएगा वो लिखेंगे इसलिए वस्तु का कि बस्तु का संपूर्ण बस्तु का संपूर्ण प्रिष्टिय छत्रफल लिखेंगे बस्तु का संपूर्ण प्रिष्टिय छत्रफल तो प्यारे बच्चों बस्तु का संपूर्ण प्रिष्टिय छत्रफल निकालने के लिए क्या करना होगा सीधी सीधी बात है आपको बेलन का वक्र प्रिष्टिय च्छत्रफल पाले तो लेना होगा तो लिखेंगे बेलन का वक्र प्रिष्टिय च्छत्रफल और इसमें जोरना होगा दो गुने आर्थ गोला दो गुने आर्थ गोला का वक्र प्रिष्टिय च्छत्रफल और इसमें जोरना है दो गुने आर्थ गोला आर्थ गोला का प्यारे बच्छो होता है 2PiR2 2PiR2 Common की बात करें तो हम 2PiR Common ले सकते हैं यहाँ पर अगर 2PiR Common ले लिजेगा तो H बचेगा और यहाँ पर बचेगा आपका 2R देन आगे बरेंगे, दो तो आपका दो है, पाई का मान 22 बटा साथ ले लेंगे, और त्रिज्या यानि की आर, त्रिज्या का, जो मान है, वो आप देख लीजिएगा, एक मिनट, तो आपको पता चलेगा, देखो एक बात में पताना चाहता हूं, ये, 3.5 जो आप देख रहे है न, तीन दसम्मला पांच को हम कुछ और भी लिख सकते हैं, बोलिये क्या लिख सकते हैं, सीधी, सीधी बात है, इस 3.5 को हम 35 बटे, एक मिनट, तो बोली है, देखिएगा, 35 बटे 10 लिख सकते हैं, 35 बटे कि ज़ना लिख सकते हैं, दस, आप बोलियेगा, कि 35 बटे 10 से क्या होगा, तो देखिए, 7 पंचे 35 और 2 पंचे 10, यानि कि 7 बटे 2 लिख सकते हैं, उन बातों को, 7 बटे 2 सियम बोल सकते हैं कि नहीं, बोलेंगे असर, तो अगर उसका 7 बटे 2 सियम हो गया, तो अर्ध बोला का भी हम 7 बटे 2 सियम ही लिखेंगे, तो तिरज 7 बटे 2 सियम लिख लेते हैं, काम अच्छा चलेगा, उचाई जो कुष्चन में बोल रखा है, वो तो लिखेंगे ही लिखेंगे, लेकिन उससे पहले तो भईया हम कोष्ट के बाहर काना काम करेंगे, कोष्ट के बाहर तरजिया है, तरजिया का मान रखेंगे 7 बटे 2, उसमें जो रेंगे, 2 आर, 2 तो 2 है, आर का मान आपका 7 बटे 2 भी जिस्ट हम लोग पता करें थे, अब आपका काम बहुत ही हो गया, आसान, कितना आसान हुआ देखिएगा, यहाँ पर इस 2 से यहाँ दो कट जाएगा, 7 से 7 कट जाएगा, 2 से 2 कट जाएगा, और क्या तो आर देखिएगा, आपको यहाँ पर मिल रहा है, 22 कोश्ट के अंदर आप देखिएगा, तो 10 और 7, 17 मिलेगा, कितना मिलेगा, 17 मिलेगा, यानि कि आप 17 यहाँ पर लिख सकते हैं, 17 दुना 34 का 4, हासिल 3, 17 दुना 34, और 3, 37, तो 374, सी एमे स्क्वाइर, आपका फाइनल, क्या होगा, आंसर होगा, इस तरह से यहाँ चेप्टर आपका हो गया, कंप्लीट, अगले कलास में हम लोग यह वाला चेप्टर आपका प्रसनावली, 13 दुना 2 सुरू करेंगे, थैंक्यू सो मुद्बाइ, टेक केर, मिलेंगे हम अगर के और यह दिख दे रहें।